पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशिया नहाँ नमस्कार आप देख रहें सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ प्रभाकर पंडे आपको बता दें कि भारती जन्रता पारटी कारियाले में अटल सवागार में सम्मान समारोह का आयोजन किया गया जिसमें नवनियूक्त परदेश अध्यक्ष डॉक्टर दिलीप चाहिस्वाल का भग्विश्वागत किया गया महिला मोर्चा के द्वारा यह सम्मान समारोह आयोजन की गयी थी जिसमें राज्यसवा सांसद और महिला मोर्चा के परदेश अध्यक्ष धर्मशीला गुपता के द्वारा यह सम्मान समारोह आयोजन की गयी थी जो की सदन में भेजने की बात की गई थी उसकी सुरुवात भारती जनता पार्टी ने कर दी और इस मुद्धे पर क्या कुछ कहते नजर आई धर्मिशिला गुपता पहले आप इनका बयान सुने आज बिहार प्रदेश महिला मूर्चा की ओर से अनब नियुक्त माननिय प्रदेश अध्यक्ट डॉक्टर दिलिप जैसवाल जी का स्वागत समान समारू था और इस अफसर पर जो हमारा ये चुनावी मुद्ध है हमारा संगट नात्मक बैठक था और मैं अपने मानिय प्रदान मंत्री स्री नरेंद्र मोधी जी और हमारे प्रदेश के अध्यक्ट डॉक्टर दिलिप जैसवाल के प्रतिया भार बेक्ट करते हैं आजादी के बाद पहली बार बिहार प्रदेश की महिला मुrचा की सभी जिला अध्यक्ट बहनों को बिस सुत्री में सदस से बनाया गया है इसके लिए बिहार प्रदेश महिला मुद्चा की ओर से अभार ब्यक्ट करते हैं और हमारा ये कारिकरम है हर घर तिरंगा रक्षा बंधन और स्वक्सता अभियान ये कारिकरम हमारा तीनों अभी चल रहा है हमारे विहार की सभी बहने हर घर जाकर के तिरंगा लगा रही है और एक देश को संदेश जा रहा है आपने देखा किस तरह से अभी तो 100% मिल गया सभी जी लाकी बहने हमारी भी सुत्रियत सदस्य बन गई है मैं राजसभा सदस्य हमको बना गया एक साधरन पडिवार की महिला हूँ और पंचाइट से लेकर परदेश तक मैंने काम किया और मुझे पता नहीं था मैंने मांगा नहीं था और पार्टी ने सांसत बनाया तो ये भारतिये जनता पार्टी है उनकी निगाह परदे के पीछे जो महिलाएं काम करती है जो बूत पर काम करती है जो देश के लिए समाज के लिए पार्टी के लिए काम करती है उन महिलाओं को भारती जनता पार्टी सम्मान दे रही है। पार्टी का और हम लोग अभी शंकाल के लिए है कि हमारा 25 जो चुनाव है वो एंडिये गठवंदन की सरकार भारी बहुमत से बनेगी और नारी शक्ति जहां होती है वो लक्षवी दुर्गास और सथी का रूप होती है। आपको पता होगा कि बाकबोर्ड कमीटी बनी है और पहले जो बाकबोर्ड कमीटी थी और बांगलादेश वाला तो यह हिंदू पर जो आत्याचार हो रहा है। तो कही न कही कोई है मैं आम नहीं लेना चाहूंगी लेकिन कही न कही जो है जो हिंदू बिरोधी है जो हिंदू को हिंसक किस्सक कहते हैं राउन गांदी जी। कही न कही कोई है जो एक करवा रहा है लेकिन देश देख रहा है पार्टी देख रही है जन्ता देख रही है और भारत्य जन्ता पार्टी एंग्ये गटवंदन चुप नहीं है जाच हो रही है जो हिंदू पर अत्याचार हो रहे है इसकी जाच हो रही है और उचितकारवा की जाएगी महिला मुर्चा के प्रदेश अद्यक्ष धर्मिशिला गुपता ने कहा कि माननिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी के नित्रित्व में यह पहली वार देश में भारत की आजादी के बाद यह महिला को शम्मान दिया और सविको कारे-कारी सदस्य बनाया गया ये पहली बार है भारत आजादी के बाद इसमें महिलाओं को शमवान दिया है यदि मेडाओं को कोई शम्मान करता है तो है भारतिय जंडता पार्टी और बंगलादेश के जो बंगलादेश में हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा है उस पर धर्मशिला गुपता का बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि इसके पीछे किसकी हाथ है वो सब पता है और इसका खुलाशा भी होगा इसमें जांच प्रताल चल रही है माननीय प्रधान मंत्री नरंद्र मोधी शक्रियें इस मुद्य को लेकर और बंगलादेश में जो हिंदुओं पर अत्याचार हुआ है उसके बिरुद्ध में जो भड़काया है वह सारा जितने भी बाते हैं सारे बात ये पता चलेगा जिस पर कानूनी कारवाई की जाएगी और क्या कुछ कहते नजर आये धरमिशिला गुपता मैंना आपको सुनाया फिलाल इस ख़बर बस इतना ही आगे के तमाम ख़बरों के लिए बने रेमरे साथ वीडियो को लाइक करे शेयर करे चैनल को करना ना भूले धन्ले बाद